नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि डोलोनेक्स E-Tablet का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, डोलोनेक्स E-Tablet को कैसे लेना चाहिए, और डोलोनेक्स E-Tablet की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यहां भी डिसकस करेंगे कि डोलोनेक्स E-Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, डोलोनेक्स E-E एक ग्रैंड नेम है, डोलोनेक्स E-Tablet के अंदर सॉन्ट कंपोजिशन इतोरिकोक्सिब होता है, डोलोनेक्स E-Tablet 60MG, 90MG वर 120MG की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है, डोलोनेक्स E-Tablet का उप्योग शरीर में दर्ध होने पर और सॉजन को कम करने के लिए डोलोनेक्स E-Tablet का उप्योग किया जाता है, यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज़ह से सॉजन आ गई है, तो डोलोनेक्स E-Tablet दर्ध के साथ-साथ सॉजन को भी कम करती दोलोनेक्स E-Tablet का उप्योग शरीर की मासपेशियों में दर्ध होने पर, शरीर की हड्डियों वशरीर के जोडों में दर्ध होने पर, सिरदर्ध होने पर, दातों में दर्ध होने पर, कमर के दर्ध, कान के दर्ध और गले के दर्ध आधी कंडिशन्स में दोलोनेक्स E-Tablet का उप्योग किया जाता है रूमेटोइड अर्थराइटिस और ऑस्टियो आर्थराइटिस होने पर भी जोडों में दर्द और सूजन को कम करने के लिए भी डोलोनेक्स टैबलेट का उप्योग किया जाता है इसके अलावा महिलाओं में मासिक धर्म के दौरान भी दर्द से राहत पाने के लिए डोलोनेक्स टैबलेट का उप्योग किया जाता है साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में डोलोनेक्स टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में डोलोनेक्स अजली होना, वचा पर रैशेस होना, भूप कम होना, दस्त होना, नीन अधिक आना, सिर्छ चक्राना और लिवर एंजाइम बढ़ सकते हैं। दोरा पढ़ने का और लगवा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। बीमारी की गंभीरता ज्यादा होने पर डॉक्तर डोज को बढ़ा कर डोलोनेक्स ए 90 mg टैबलेट या डोलोनेक्स ए 120 mg टैबलेट को भी दिन में एक बार लेने की सला दे सकते हैं। बच्चों को डोलोनेक्स ए टैबलेट को देना रेकमेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशन्स में डोक्तर की सला के बिना डोलोनेक्स ए टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। डोलोनेक्स ए टैबलेट के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। क्योंकि डोलोनेक्स ए टैबलेट के साथ शराब का सेवन करने की वज़ह से पेट में ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए डोलोनेक्स E-Tablet का सेवन करना सुरक्षत वर रेक्मेंडेड नहीं है। डोलोनेक्स E-Tablet मा के गर्ब में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुँचा सकती है। और स्तनपान करा रही महिलाओं में Dolonix E-Tablet मा के दूट के जरीए बच्चे तक पहुँच सकती है। और दूट पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्स पैदा कर सकती है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Dolonix E-Tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Dolonix E-Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।